हेलो एवरीवन, आज हम ऊ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ना और लिखना सीखेंगे। इसे हम बड़े ऊ की मात्रा भी कहते हैं और ये अक्षर की खड़ी रेखा के पैर में लगती है। इसकी ध्वनि थोड़ी सी बड़ी होती है, ऊ ऊ। ये जिस भी अक्षर के साथ लगती है उस अक्षर की ध्वनि में ऊ ध्वनि को जोड़ दिया जाता है। चलिए अब शब्द बनाते हैं। शूल, सूत, भूल, मसूर। अब र में कोई भी खड़ी रेखा नहीं है तो ये मात्रा र की कमर पर लगेगी। शब्द बनेगा रूप, झूठ, सूप, फूली। अब जिस अक्षर में जो मात्रा लगी है उस अक्षर की ध्वनि में उसी मात्रा की ध्वनि को जोड़ा जाता है। फ के साथ है बड़े ऊ की मात्रा और ल के साथ है बड़ी ई की मात्रा, तो शब्द बना फूली। झूल, चूजा, भूसा, पूरी, पूजा, घूसा, बालू, भूमि, शालू, पूस, जादू, कपूर, कालू, डाकू, कूलर, बबूल, मजबूर, चूरन, तराजू, झूला, मजदूर, सूरज, राजपूत, अमरूद। तो इस तरह से हम अक्षर को, एक एक अक्षर को मात्रा किस ध्वनि के साथ जोड़ जोड़कर नए नए शब्द बना सकते हैं और इसका अभ्यास करते हैं। चलिए अभ्यास करते हैं और मिलते हैं अगली कक्षा में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।